Tik Tok duet notification setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर आपको बताया जाएगा कि कैसे आप जो है यहाँ पर टिकटॉक के डुएट Notification Setting कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि दोस्तों कोई भी आपके वीडियो के साथ डुएट बना देते हैं तो दोस्तों आपको जो है उसके जो नोटिफिकेशन है वो कैसे मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों यदि कोई आपके साथ डुएट करते तो दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों उसके लिए आपके पास सेटिंग यहाँ पर होना ज़रूरी है। तो सेटिंग दोस्तों आपको करना होगा, तब जाके दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, ठीक है। और दोस्तों ये सेटिंग दोस्तों कैसे आपको करना है आज के इस वीडियो पर देख लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ताकि आपको अच्छे से जो प्रोसेस वगैरह है, जो सेटिंग वगैरह है वो समझ में आ जाए। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक करके आप यहाँ पर छोड़ दीजिए ताकि आपको हमारी तरफ से लेटेस्ट अपडेट जो है मिलते रहे। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाके लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहाँ पर जल्दी से शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है, ठीक है। तो आप दोस्तों यहाँ पर अपना जो ऐप के ऐप को अपडेट कीजिए। सबसे पहले तो दोस्तों एप्लीकेशन को अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों अपना जो टिकटॉक अकाउंट है उसको ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ओपन हो रहा है हमारा टिकटॉक यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपना प्रोफाइल पर क्लिक करना है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपडेट ज़रूर कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको आना है आपके टिकटॉक प्रोफाइल पर, थ्री लाइंस पर, थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे मिलेगा पुश नोटिफिकेशन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जितने भी नोटिफिकेशन है सब कुछ अलाउ कर दीजिए, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेंशंस, ठीक है। तो दोस्तों आपको यदि आपके वीडियो के साथ कोई भी यहाँ पर दोस्तों डुएट कर देते तो आपको दोस्तों यहाँ पर मेंशन के थ्रू नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको दोस्तों सिंपली इसको अपडेट कर देना है, ठीक है। इसको अपडेट करना है मतलब आपको इसे जो है अलाउ करना है। तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो जब दोस्तों ये सभी सेटिंग इनेबल रहेगा तब जाके आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक और Notification Setting है जो कि दोस्तों यहाँ पर करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। उसके लिए दोस्तों आपके मोबाइल सेटिंग पर जाना होगा। मोबाइल सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। ऐप्स, उसके बाद आपको जाना है मैनेज ऐप पर। मैनेज ऐप या तो फिर इंस्टॉल ऐप करके आपको ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है टिकटॉक, उसके बाद Notification Setting, ठीक है। तो आपको वेट कर लेना है जब तक कि ये जो लोडिंग है वो कंप्लीट होते हैं। उसके बाद दोस्तों आप सेटिंग कर सकते हैं और उसके बाद जाके ही दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली नीचे आना है और टिकटॉक पर जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके जो है नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है और दोस्तों इसको ऑफ करके ऑन कर दीजिए। उसके बाद शो ऐप आइकॉन पेज को ऑन कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर करना है लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन, आप चाहे तो कर सकते हैं, फ्लोटिंग नोटिफिकेशन सेटिंग, ठीक है। तो ये सभी को अलाउ कर दीजिए। उसके बाद अलाउ साउंड, जो कि दोस्तों मेन है यहाँ पर, ठीक है, अलाउ साउंड को ओपन कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अदर्स पर जाइए और आपको जो है यहाँ पर इस बटन को ऑफ करके ऑन कर देना है और इम्पोर्टेंस को हाई पर सेट करना है और आपको यहाँ, अ, साउंड सेलेक्ट करना है, ठीक है। साउंड सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपका सेटिंग कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर आप ऐप कैश को एक बार क्लियर अप कर लीजिए, ठीक है। ऐप कैश को एक बार क्लियर अप कीजिए। उसके बाद मोबाइल को आप रिस्टार्ट कर लीजिए। तो मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर, अ, साउंड सेटिंग जो भी हमने यहाँ पर किया है डुएट के रिगार्डिंग पर, ठीक है, नोटिफिकेशन सेटिंग, तो वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से सेटिंग किया जाते हैं डुएट वीडियो के लिए। तो आपको दोस्तों यदि सेटिंग करना है तो आप सिंपली इस प्रोसेस को यहाँ पर फॉलो अप कर सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद आपको सेटिंग, अ, यहाँ पर इसके बाद जो है दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाएगा डुएट वीडियो के लिए। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.